VEMC के इस ट्रेनिंग वीडियो में आपका स्वागत है। वर्नियर कैलिपर से पंप के शाफ्ट का माप लें और उचित पंप कपलिंग सेलेक्ट करें। उसी प्रकार मोटर के शाफ्ट का माप लें और उचित मोटर कपलिंग सेलेक्ट करें। पंप कपलिंग को पंप शाफ्ट पे और मोटर कपलिंग को मोटर शाफ्ट पे फिट कर लें। अब सबसे पहले पंप और मोटर को बेस प्लेट यानी फाउंडेशन से जोड़ें। फिर स्पाइडर की मदद से दोनों कपलिंग्स को जोड़ लें। पंप और मोटर के बोल्ट को अच्छी तरह से टाइट करें। एक स्केल की मदद से दोनों मशीनों की ऊंचाई सारी दिशाओं से ठीक से जांच लें। अगर ऊंचाई में अंतर नज़र आ रहा है तो परत यानी शिम को उस मशीन के नीचे लगाएं जिसका संतुलन ठीक नहीं। एक बार फिर से संतुलन जांच लें। बेहतर alignment के लिए पीतल या एसएस की परत का इस्तेमाल कीजिए। दो Dial gauge लें और उनको कपलिंग पर ठीक से लगाएं ताकि एक्सियल या रेडियल रीडिंग्स का निरीक्षण कर सकें। डायल को ज़ीरो पर वर्टिकल पोजीशन में ऊपर की ओर फेस रखते हुए सेट करें। एक्सियल और रेडियल रीडिंग्स लिख लें। alignment के लिए Dial gauge को 180 डिग्री घुमाएं। यहाँ पे रीडिंग ज़ीरो और ज़ीरो आते हैं तो पंप और मोटर अलाइंड है। इसी प्रक्रिया को चारों दिशाओं में करते हुए alignment जांच लें। अगर माप 0.05 mm से अधिक है तो दोनों मशीन्स के नीचे चारों तरफ से शिम्स लगा दें। बोल्ट्स टाइट करें और फिर से रीडिंग जांच लें। अगर एक्सियल रीडिंग 0.05 mm से ज़्यादा होती है तो मशीन को हिलाकर सेट करें और चारों बोल्ट्स टाइट करें। ध्यान रहे, रेडियल रीडिंग्स सूचित करता है Pump Motor लेवल चेक को, जो 0 से 0.05 mm हो सकती है, और एक्सियल रीडिंग सूचित करता है कि कपलिंग गैप ठीक से बने रहे, अधिकतम 3 mm। परफेक्ट alignment होने की वजह से मशीन की मेंटेनेंस कॉस्ट और वाइब्रेशन कम हो जाती है और उसके पुर्जों की आयु अधिकतम रहती है।